हम बच्चे से बड़े कब हो जाते हैं पता ही नहीं चलता और बच्पन की तरफ वापस कौन नहीं जाना चाहता है आज एक बार फिर हम जाएंगे बच्पन की तरफ एक डिश के साथ हम बनाने वाले हैं चौको बॉल्स Welcome to my world, Megna's Food Magic चौको बॉल्स बनाने के लिए हमें चाहिए केक का चूरा, melted chocolate, चौको गनाश, थोड़े से sprinkles और लॉलीपॉप स्टिक चलिए बनाते हैं चौको बॉल्स सबसे बिल एक mixing bowl में हम डालेंगे केक का चूरा और उसमें हम डालेंगे चौकलेट गनाश जबी भी आप घर पे केक बनाओ और उसके साइट्स जो कट करके हम वेस्ट जाने देते हैं उसी वेस्ट में से हम चौको बॉल्स बना सकते हैं इसको एक बार हाथ से अच्छे से मिक्स करेंगे एक अच्छे से परफेक्ट आटे जैसा मिक्स होना चाहिए ताकि जब हम इसके बॉल्स बनाएं तो क्रेक ना आएं परफेक्ट आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है बिल्कुल आटे की तरह और इसमें से हम लेंगे एक्विल पॉशन और इसके बनाएंगे बॉल्स परफेक्ट एक और बनाते हैं ट्राइं टेक देख सेम कॉंटिटी ताकि आपके सारे बॉल्स एक ही शेप के बनें और इसी टाइम पर हम इसमें लॉलीपॉप स्टिक डाल देंगे ताकि जब हम फ्रिज में इसको सेट करने के लिए रखे लॉलीपॉप स्टिक अच्छे से उसमें फिक्स हो जाए और अभी हम इसको रखेंगे फ्रिज में अप्रॉक्सिमितली फाइब टो टेन मिनेट्स आइटिंग चॉकलेट बॉल्स सेट होके तयार हो गए होंगे एक बार चेक कर लेते है परफेक्ट जैसे चाहिए था वैसे ही हो गया है अच्छे से सेट हो चुके है अभी हम इसको डिप करते हैं मेल्टेट चॉकलेट में मेल्टेट चॉकलेट हर तरफ बॉल्स पे चिपक जानी चाहिए और इसको हम रख देते हैं ऐसे बाकि चॉकलेट अच्छे से सेट हो जाए और उसके उपर हम डालेंगे स्प्रिंकलर्स एक और लेंगे और वापस उसी तरह से अच्छे से चॉकलेट में इसको कोट करेंगे हर तरफ से चॉकलेट लगनी चाहिए जितनी ज्यादा चॉकलेट उतना ज्यादा पन परफेक्ट और उसके ऊपर हम डालेंगे स्प्रिंकलर्स जो बच्चों के सबसे फेवरेट होते हैं तो तयार है सूपर यमी चॉकल बॉल्स जिसको हम ट्रांसफर करेंगे एक अच्छे से गार्णिश की हुए ग्लास पर तो लीजिए तयार है चॉकल बॉल्स अगर आपको ये चॉकल बॉल्स की रेसिपी अच्छी लगी है तो लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें उन्लियों मेगना स्फूर्माजिक